हेलो 9th क्लास। तो आज हम बच्चों 3.2 करने वाले हैं। आपको 3.1 समझ में आई होगी अच्छी तरह से, उम्मीद है। अब 3.2 करनी है। 3.2 में जो मैंने आपसे बातें बताई थी उन बातों को ध्यान में रखते हुए हमें आगे बढ़ना है, ठीक है बच्चों। और उस रिमेंबर टू पॉइंट को है ना, आपको अपने बिल्कुल जब फेयर नोटबुक एक्सरसाइज स्टार्ट करें तो उसके पहले सभी पॉइंट्सों को लिखना है, क्योंकि आप देख रहे हो उसकी ज़रूरत पड़ेगी और अभी और देख लोगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन के आंसर करने हैं। इसमें दो क्वेश्चन है भाई और उनके सब पार्ट्स है फिर। तो पहला क्वेश्चन क्या है, what is the name of horizontal and vertical line drawn to determine the position of an point in the Cartesian plane. बताओ क्या नाम है। मैंने आपसे बताया था दो लाइन हम बनाते हैं जो एक दूसरे पर परपेंडिकुलर होते हैं और कार्टेशियन प्लेन के अंदर बनाते हैं, उनका नाम क्या है। तो ऑफकोर्स एक का नाम है एक्स एक्सिस और दूसरे का नाम वाई एक्सिस, पर उनका नाम क्या है, एक का नाम हॉरिजॉन्टल है और दूसरे का नाम क्या है, वर्टिकल। तो ये आपकी हॉरिजॉन्टल है और ये आपकी क्या है, वर्टिकल। ये आंसर हो गया, तो हॉरिजॉन्टल एंड तो ना X axis and Y axis. What is the name of each part of the plane by these two lines. जब ये लाइन एक दूसरे को काटती हैं तो वो क्या बनाती हैं, तो मैंने बताया था फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, उनको क्या बोलते हैं, क्वाड्रेंट्स, तो उसको क्वाड्रेंट बोलते हैं। थर्ड है write the name of the point where two lines intersect. वो कौन सा पॉइंट है जहाँ पे एक दूसरे को काटते हैं, ये, और इस पॉइंट का नाम है ओरिजिन, जहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू कितनी होती है, जीरो जीरो। तो ये हो गया question number first. Question number second में आपको बेटा डायग्राम देखना पड़ेगा 3.2 का, जो फिगर नंबर 3.14 का डायग्राम है, तभी आप आंसर कर पाओगे, ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ इसको दिखाने की। तो ये वो डायग्राम है, इसमें ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ये इनके पॉइंट है A B C D E F G H, ऐसे पॉइंट है, ठीक है ना बेटा। और कोई भी पॉइंट प्लेन में दिखाने के लिए मैंने आपसे बताया तो दो वैल्यू चाहिए होती हैं, एक एक्स और दूसरी वाई की। तो पहले पॉइंट जो उधर गया वो मैंने लिख लिया है, कहता है कि बी पॉइंट के कोऑर्डिनेट बताओ। तो देखो ये आपका बी पॉइंट रहा, समझना भाई, ये आपका बी रहा। अब आप यूँ देख लो कि एक्स एक्सिस पे कहाँ गए, माइनस फाइव आ रहा है ना, और वाई पे कितने गए, टू। तो बस यहाँ पे कोऑर्डिनेट आ गए माइनस फाइव और टू, बी पॉइंट के कोऑर्डिनेट आ गए। फिर आपसे पूछ रहा है सी के बताओ, तो सी है भाई इधर ही रहा। तो देखो पहले एक्स लिखा जाता है, तो एक्स का कितना है बच्चों, फाइव, और वाई का कितना है, माइनस फाइव, तो फाइव और माइनस फाइव आ गया। कहता है माइनस थ्री और माइनस फाइव किसके हैं, माइनस थ्री और माइनस फाइव ये रहा, ई पॉइंट के हैं, तो ये दो के आंसर हो गए।
टू और माइनस फोर किसके हैं? टू और माइनस फोर, टू और माइनस फोर जी पॉइंट के हैं जी, है ना। Similarly the abscissa of the point D, मैंने कहा था अब्सिसा वर्ड जहाँ लग जाता है वहाँ पे एक्स, एक्स मतलब कि एक्स की वैल्यू पूछ रहा है। डी पॉइंट पे एक्स की वैल्यू कितनी है? छः है। The ordinate of H, जहाँ ऑर्डिनेट लग जाता है वहाँ वाई की वैल्यू है, एच के ऊपर वाई की वैल्यू कितनी है? माइनस तीन, है ना। The coordinate of point L, L point के ऊपर, एल पॉइंट के ऊपर देखो, एल के ऊपर यहाँ पे आपको बस केवल वाई की वैल्यू दिखाई देंगी। मेरी बात क्लियर से सुनना, एक्स एक्स की वैल्यू जीरो है तो यहाँ पे होंगे जीरो और फाइव, ना कि फाइव और जीरो। पहले एक्स लिखा जाएगा बच्चों। फिर कहता है एम पॉइंट के ऊपर बताओ, तो एम के ऊपर एक्स वैल्यू रहेगी तो वाई की वैल्यू कितनी रहेगी? जीरो, तो माइनस तीन और जीरो, ठीक है। तो ये थी आपकी complete exercise three point two. कल मिलेंगे थ्री पॉइंट थ्री के, के साथ, और फिर भाई कल इसी को चैप्टर को complete कर देंगे, फिर एक नए इंटरेस्टिंग लेसन के साथ मिलेंगे। जब तक ये जो ये डायग्राम बनाना है, कई बच्चे पूछेंगे, मैं पहले बता रहा हूँ कि वो डायग्राम बनाना है नहीं बनाना, बनाना है जी, क्योंकि आप ही देखो ना कि देखने से ही ये तो क्वेश्चन का आंसर देखने को मिलेगा ना, तो बना दो, कोई बड़ी बात नहीं है, बनाने में इतना टाइम भी नहीं लगेगा, ठीक है ना। तो इस डायग्राम को बनाना है, क्वेश्चन की स्टेटमेंट भी लिख लेनी है, ठीक है ना बच्चों। और पेन आप कैसा भी यूज़ कर लो, स्टेटमेंट में आप ब्लैक पेन करोगे तो अच्छा लगेगा, साफ सुथरा लगेगा ना, काम बढ़िया लगेगा। देखते हैं कि छुट्टियों के बाद आ, किस बच्चे ने बहुत ही अच्छा काम करके दिखाया है, ठीक है ना। तो ठीक है बच्चों, जब तक आ, आप इनको कीजिए, ठीक है ना, तब तक मैं मिलते हैं फिर एक नई क्लास के साथ।